कि अगर वो एनडीए में चले जाते हैं इन एनी केस तो फिर जो इंडिया गठबंधन की, चूँकि इंडिया गठबंधन के लिए बार बार ये कहा जा रहा है भाई कि सबसे प्रमुखता से रोल जो है वो नीतीश जी ने निभाया, सबसे प्रमुख काम उन्होंने किया और जिस तरीके से उसको एक आकार देने का काम किया, तो ऐसी परिस्थिति में इंडिया गठबंधन पूरी तरीके से ठप पड़ जाएगा। तो कैसा होगा फिर 2024 का चुनाव, क्या कुछ रहेगी रणनीतियां?
नहीं, मैं कमोबेश बड़ा इसको लेकर के पॉजिटिव हूँ, निगेटिव नहीं हूँ। मेरा अपना मानना है नीतीश कुमार चले जाएँ या ममता बनर्जी चली जाएँ या कोई और चला जाए, उससे कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं पड़ने वाला। क्यों नहीं पड़ने वाला, इसकी वजह जान लीजिए। अब यह चुनाव भारतीय जनता पार्टी या एनडीए नहीं लड़ रही, ये नरेंद्र मोदी लड़ रहे हैं, और दूसरी तरफ राहुल गांधी नहीं लड़ रहे, ये इस देश की आवाम लड़ रही है। और अब वो अपने लिए भविष्य तलाश रही। तो दो तरह की बहुत बड़ा, मतलब जो बात कह दी राहुल गांधी ने कल नागपुर में, वो बहुत बड़ी चीज है, उससे बड़ी और लकीर हो नहीं सकती। मैं आज किसी से बात कर रहा था, कई सारे लोग मित्रगण बैठे थे, कई सारे उनमें से थे जो कांग्रेस पार्टी के कुछ नेता के बारे में बात हो रही थी, वो उनको गाली दे रहे थे। मैं बड़ा बड़ा सही बोल रहा हूं, लेकिन वो ये कह रहे थे राहुल गांधी संत है। हमने कहा उस संत को लेके चाटेंगे, यदि वो नहीं जीतेगा तो आप बताइए आप करेंगे क्या? उन्होंने कहा कि राहुल गांधी के नेतृत्व में हम राहुल गांधी के नाम पे इस शख्स को भी वोट दे देंगे जिसको हम पसंद नहीं करते हैं। मतलब आप सुन लीजिए, कहे हम तो राहुल गांधी को वोट देंगे। और क्यों वोट देंगे? क्योंकि राहुल गांधी जो बात उठा रहे हैं, जिस विचारधारा की बात कर रहे हैं, आज हमारी जरूरत वो है। मतलब अब लड़ाई राहुल गांधी नहीं लड़ रहे हैं, लड़ाई कोई नेता नहीं लड़ रहा है, लड़ाई विचारधाराएँ लड़ रही। उदाहरण बता देता हूं, हम आप छह लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, कोई भी भाजपाई नहीं है, कोई भी कांग्रेसी नहीं है, मुझे नहीं लगता किसी का भी बैकग्राउंड होगा ऐसा, लेकिन किसी का हो सकता है, मैं ब्राह्मण हूं भी तो हो सकता है मेरा कुछ ब्राह्मण संगठनों से जुड़ा रहा हो, राय साहब बैठे हैं, इनका हो सकता है भूमियारों से कुछ रहा हो, आनंद जी बैठे हैं उनका क्षत्रियों से रहा हो, धनंजय जी बैठे हुए हैं, इसी तरीके सारे लोग। तो आप एक चीज समझिए, लेकिन आज एक मत पे आकर के खड़े हो जाते हैं कि देश बचाना है, देश के संविधान को बचाना है, देश की संपत्तियों को बचाना है और और देश के साथ साथ अपने भविष्य, अपने परिवार के भविष्य, अपनी पीढ़ियों के भविष्य को बचाना है। इसकी लड़ाई है, क्योंकि 2014 का चुनाव यदि लूज कर गए और नरेंद्र मोदी हार जीत गए तो उस स्थिति में न संविधान बचेगा, न देश बचेगा, सब गुलामी में आ जाए। और इतनी बुरी गुलामी होगी जो अंग्रेज़ी हुकूमत से ज़्यादा बुरी होगी। तो ऐसी स्थिति, और इसका उदाहरण है कि नरेंद्र मोदी जो कहते हैं वो करते नहीं है, इसका उदाहरण मौजूद है। छत्तीसगढ़ में आदिवासियों को बरगलाया था, सरकार बनते ही आप देखिए सबसे पहली कुल्हाड़ी कहाँ चली है, वो हंसदेव के जंगल में, जो आदिवासियों के लिए भगवान की तरह से था। और सचमुच एक पेड़ काटने पे तमाम जगह पे तमाम बड़ी बड़ी सजाएँ, मुझे एक मध्य प्रदेश की कोर्ट की एक सजा याद आती है कि साहब एक केस में एक व्यक्ति ने, एक आदिवासी ने एक पेड़ काट दिया था, उस पर वन अधिकारी ने मुकदमा दर्ज किया और जब चार्जशीट फ़ाइल की, कहा, उसने बताया कि इस एक पेड़ की कितनी आयु होती है, उस आयु के हिसाब से कितने की ऑक्सीजन देता है, कितने की लकड़ी देता है, कितने का क्या देता है, इस हिसाब से उस पर जो बना था जुर्माना वो बना था करीब पचहत्तर लाख रुपए का। वो एक एक पेड़ काटने पे उस आदिवासी पर, यहाँ तो हुजूर एक लाख पेड़ काट दिए, सरकारी पहरे में काट दिए, बगैर किसी उसके काट दिए, इसके बाद में कौन? तो ये चीज़ें अब ऐसा नहीं है कि अब ये छिपती हैं, धीरे धीरे चीज़ें जाती हैं। ठीक है, मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं बताता है तो उससे उतनी स्पीड से नहीं जाते हैं। हम आप सब इतने छोटे स्टेट में हैं कि जो बहुत बड़े उसको वो नहीं कर पाते हैं। तो ऐसी स्थिति में समस्या ज़रूर है, लेकिन हमारे आप जैसे दस लोग कम से कम दस आदमी को इन्फॉर्म कर रहे हैं ना, वो दस भी कहीं चर्चा कर रहे हैं यदि सही इस बारे में सोचते हैं तो बहुत बड़ा असर है। नंबर एक, तो नीतीश कुमार ये तय नहीं करेंगे कि कौन क्या है। और नीतीश कुमार को यदि कोई समझ ले, यदि बिहार से आप बाहर आ जाएँ, छोड़ दीजिए बिहारी होने का, तो उस स्थिति में उत्तर प्रदेश में नीतीश कुमार कितना बड़ा जो है पिछड़े वर्ग के नेता है, उन्हें कोई उत्तर प्रदेश में पिछड़े वर्ग का नेता ही नहीं मानने को तैयार। स्थिति यहाँ यहाँ पर कोई राजभरों का नेता है, कोई पटेलों का नेता है, कोई किसी का नेता है, कोई किसी का, सब अपने अपने, कोई निषादों का है, तो साहब वो अपने अपने बने हुए। उसके बाद आइए आप उधर मध्य प्रदेश में नीतीश कुमार को कितने आदमी स्वीकार कर, आप इसी तरीके से चले जाइए, दक्षिण भारत में कहीं पर भी क्या नीतीश कुमार का नाम लेवा है कोई? आप पंजाब, हरियाणा इधर आ जाइए, बताइए ना आप, कौन नीतीश कुमार को पूछ रहा? नीतीश कुमार एक जगह स्टेक रखते हैं, हार जीत में सीटों के एक भूमिका अदा कर सकते हैं, निश्चित रूप से एक छोटा सा नुकसान कर सकते हैं, वो नुकसान देश का नुकसान होगा। तो जब लोगों को यह दिखाई देगा कि हुजूर ये तो ऐसे ही है, तो ऐसे ही है, तो तो फिर वो होगा। और क्या नीतीश कुमार को भारतीय जनता पार्टी प्रधानमंत्री बनाए दे रही है क्या? यदि प्रधानमंत्री बनने का वो सपना पाले हैं तो भूल जाए, उन्हें प्रधानमंत्री ना वहाँ बनना है ना यहाँ बनना। और यहाँ एक बार सोचा भी जा सकता है, वहाँ तो सोचा भी नहीं जा सकता है। तो ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार का अब डूबता हुआ सूरज सिर्फ़ इसलिए बचा हुआ है क्योंकि उनके साथ आज कांग्रेस और लालू खड़े हैं, अन्यथा नीतीश कुमार की स्थिति बिल्कुल खत्म है, इसलिए इसकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं। दूसरा आइए आप यही, मैं अभी यूपी कई दिन था और एक लाइन के बाद खत्म करूँगा कि यूपी था, यूपी में कई जगह घूमा, मेरे आ, हमारे आपके मित्र विजय शंकर जी का जब तेरहवीं थी तो गया था मैं, तो उसी दौरान घूमने के दौरान तमाम जगह पे बात हुई, उन जगहों पे जहाँ पिछड़ा वर्ग है वहाँ पर राहुल गांधी की बात का कोई बहुत बड़ा असर हो मैं नहीं देखता हूँ, लेकिन एक बात का असर है, या तो व्यक्ति कहता है कि लोकतंत्र बचाना है, देश को बचाना है, अदानी अंबानी को बेचने से बचाना है, तब तो वो उसकी चर्चा करता है। रही बात ना वो नीतीश कुमार पे बात करता है ना किसी बात करता है, वो या तो फिर राम मंदिर पे बात करता है, धर्म के तमाम उस पे बात करता है, नहीं तो वो बात करता है सिर्फ़ इस पे कि नौकरी यानी रोज़गार और साथ में लोकतंत्र और देश और ये बचना चाहिए, इसकी उसे ज़रूर चिंता है। तो ऐसी स्थिति में आप समझ सकते हैं उसका फ़र्क क्या पड़ेगा। जी।